ये देखो जी य कुछ आल है मेरे गर का और यह दोन्हों खतरना क्प्राणी मैंने सारह और इंगे प्षेच्श कीया था यह पता है पड़ी किया हुँ हुँ कि लेख लो मतलब दीवाली की है का ध्या यह देख लो मतलब दीवाली की सारी डेकृर की मेरे गरम wreck हमने लगके दिवाली की सफाई की इधर वाला पूरा एरिया अरेंज गर दिया था पर्दा लगा दिया था अब अगर आपको आहला दिखाऊ ने मेरे गर की दिवाली आई नहीं है सफाई कब की दिया अपनने कल की थी ना मिरू क्ल की रहाल देखो या दूंचा जाना मजणा प्रोवर है अब बाई ने पूरी तर इक हैल लेकिन मेरे खुद यह जानवर दो मेरे घर में ये दोनों ऐसे यह देखो काट फीट और यह यह हैं पर डेकोरेशन कर रहा है अपने हिसाब से है ना डेकोरेशन कर रह आँ भाही न कि अधि के वां कि अधिया खाल था मुली कुल टौ आजर बड़ी के जूद बया है मैं असमा बड़ी धिवाली खिलिगा जुदा दो और फिल्डा था बड़ी अप्टिडिवें जूद आज बता बड़ी अपिदे बता कि अधिया लाऍट। अभी भी यही लग रहा है कि आमने spelling गलत बताई थी ये बड़ी ABCD में पूछ रहा था मैंने चोटी ABCD में बता दी ये अभी भी अपनी बात प्यादी गया इसको कोई फरक नहीं बढ़ा है ठीक है ये बना रहा था पता है क्या एक चोड़ ये डेकोरीशन मत कर ये बना रहा नहीं तो अभी भी इसको ये लग रहा है कि आमने चोटी ABCD में बताई नहीं दीना बोलने में चोटी ABCD किसको बोलने आती है अभी ABCD में स्पेलिंग बताना बाई और रात के बजगे साधेनो का है सरमाजी सरमाजी तो गये हैं चोट काया वे जब ये दो मुदाव सुभी स व्लोगिंग नहीं कि फोन को आती नहीं लगाया मतलब उसमें हाथ तो लगाया लेकिन बाक्की काम किये तो सुबैसे हमने कोई व्लोग शूट नहीं किया आप जाके मैं सोचा केमरा उठाते हैं साथे नुव बजगे सार्मा जी निकले हैं हरियाना से अब वो बोडर पार आप पैंचें हैं यह इस बोर्डर में गुझन में मारे अरिया में कितना टाइम लगगा नहीं को तक है इसा क्यों खुआंक पर City केल है उसको आप नहीं जाने नहीं कि उसका कौने जाए आ वक तो नहीं ऊनक देखा कुपना इनु इसन प्यों को हाँ इसको मतलब होता है इसन वे मतलब होता है बता है कर दो 뉴스 सुभजाब में बोस्तो हो दो ब सुभ शकुर होता है अब देखते हैं कब होचते हैं और फिलाल मैं सोच्रियों कुछ अलग करने का देखते हैं क्या अब देखते हैं कि अब देखते हैं तो जी यहां पर मैंने किचन का जो उपर का जितना भी सामान था न सारा नीचे उतार दिया है और आज जो मतलब दिवाली पर जो भी सफाई होती हैं आप सब को पता ही है एक दम हम लोग सोचते हैं कि अच्छे से डीट क्लीनिंग करें और उसके बाद में एक जो फ्रेशनेस घर के अंदर आती है न वो बस क्या बता हू यह मैंने सारा सामान नीचे उतार करके और बरतन में पहले सारे क्लीन करके लिए हूँ जो बरतन मतलब जिनके उपर पुराने बरतन मिट्टी मिट्टी जम जाती न जो यूज में नहीं आते वह सारे बस यह जो उपर कड़ाई रखे न इसको छोड़ दिया थी क्योंकि यह वाली कड़ाई जो यूजी नहीं होती अगर मैं दोंगी और इसके उपर मिट्टी चिकट वगएरा कुछ भी नहीं है मतलब वह होते न धूल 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 है बस वह जाड़ता ही जड़ गई नीचे के जो होते न बरतनून में चिकट सी जमा हो जाती है थोड़ा सा तेल से और नीरू को मैंने बोला कि भाई तो ना इधर कील थोड़ी सी कीले कील वगएरा गाड़ दे जिनके उपर चमच वगएरा और या फिर यह चमच स्टेंड होता है यह सब टांग दें और परहिसानी ना हो मतलब इधर उधर प्लेटफॉम पर रखने के लिए जगह जो होते है और जाले वगएरा भी मैंने उतार दिया है और अब मैं अख़बार पर ही वो मिटी ले रही हूँ अब इसके बाद में ना सिर्फ गीले कपड़े से मैं इसको पहुच दूँगी और नीचे वाले प्लेटफॉर्म को भी और यह जो पेपर मैंने लगा थे ना इनका मैंन नहीं उतारूंगी इनको वैसे ही पूच दूँगी कपड़े से ही क्योंकि इतने गंदे नहीं रोज साफ होते ही है और पीछे जो स्काई कलर का जो आपको दिख रहा होगा ने एक पेपर हमने लगा रखा है कोसिस है कि उसको चेंज करें उसकी जिगह पर दूसरा लेकर आ और इसको बदल दूँ और यह वाला वैसे अख़बार जैसा इसका पेपर था तो वह प्लास्टिक में आएगा न वह ज्यादा अच्छा रहेगा तो यहां पर मैं अंदर से सारी जाडू लगा कर ले आई हूं सारा कच्रा मैंने निकाल दिया है और यह जो टोकरी है यह सब ग्यारा पोने बारा का टाइम हो रख है और इस टाइम सरमाजी पहुचे हैं उधर से मेंदर गड़ गए थे न वहां से तो जी यह है नेक्स्ट डे मोरनिंग बस मैंने उस काम को वहीं पर चोड़ दिया था रात को सूबह उठकर के दुबारा सारे घर में एक बार जाडू बार किये बस नीचे अब मैं ये डिबे जो थे ना इनके मसाले वगरा जो इनके अंदर थे वो तो मैंने निकाल के चार पाई पर रख दिया है और अब मैं लगाने लगी हूँ मतलब इनको धोने के लिए बैटी हूँ ये सारे धोने के लिए जैसे पानी आजाएगा अब कर दो तो जी यहां पर मेरे हर एक डिबे को मैंने बहुत अच्छे से इनमें एक पता है क्या दिकत है कि इनका अगर मैं जूने से रगड़ूंगी तो उपर स्क्रेच हो जाएंगे और अगर मैं आराम से रगड़ूंगी तो इनकी चिकट नहीं उतरेगी तो मैंने इनको अच्छे से पहले एक बार सबसे भिगोया है अच्छे से और गुनगुना नीरू जो है वो गर के बाहर की सफाई करके आ जुके हैं और बीच में अभी ये पानी लगा कर नेनी को दे दिया है कहने का मतलब ये है कि दिवाली है तो गर के अंदर, गर के बाहर और सब जिगह एकदम चकाचक जब हो जाता है तब आता है जो सुकुन कि क्या बता हूं मतलब तोहार वाली फीलिंग तो तब ही आती है सारा घर जब साफ हो जाता है सारे दिवारें सारे कपड़े दुले-दुले अलमारियां एकदम अरेंज किचन एकदम साफ सुतरी सी और फिर हम लेकर आते हैं दिवाली की शोपिंग कर कि मतलब दिवाली का जो सामान होता है वो वो सौपिंग करके लाते हैं तो फिर दिवाली दिना अच्छे-ची चीजे बनाते हैं पकवान बनाते हैं कितना मज़ा आता है सोच करी मतलब यू लगता है कि हां सच में एक अलग वाली फीलिंग आती है ऐसी तो किसी साधी ब्या करने लग जाती हूँ हाँ ऐसे लाऊंगी वैसे लाऊंगी लेकिन आपकी बार देखते हैं क्या कुछ लेके आते हैं क्योंकि इस्तिवहार पर इतना बड़ा गाटा भी तो लग गया हम दिवाली के पास ही कोई दिकत नहीं है चलो जितना हो सकेगा उतना तो करेंगे ही तो र करेंगे जाते हैं》 दिकता हैं फो सकता हैं